स्री राजनाशी जी, चीफ अब डिफेंस स्टाफ, जनरल विपिन रावत, थल सेना, नव सेना, और बायु सेना द्यक्ष, रक्षा सचीव, एन्सीची महानिर्देशक, और देश भर से यहां जुटे, राष्ट्र भक्ती की उर्जा से, ओत प्रोत, एन्सीची कडेट्स, आप सभी युवासाथियों के बीच, जितनी भी पल बिताने का मौका मिलता है, एक भवती सुख़द अनुभव देता है, अभी जो आपने यहां मार्च पास किया, कुछ केडेट्स ने पेरा सेलींग का हुनर दिखाया, जो यह सांस्कृतिक प्रदर्शन हुआ, वो देखकर, सिर्फ मुझे ही नहीं, आप टीवी के माध्यम से भी जो लोग देखते हुँगे, हर किसी को घर्म मैसूस होता हुगा, देश के कौने कौने से आकर, आपने 26 जनवरी की परेड में भी बहतरीन प्रदर्शन किया है, आपकी इस महनत को पूरी दुनिया ने देखा है, हम देखते हैं, दुनिया में जिन भी देशों में, समाज जीवन में अनुशाचन होता है, अपना पर्चम लहराते हैं, और भारत में, समाज जीवन में अनुशाचन लाने की, ये बहुत एहम भूमिका, एन्सीसी बहुख खुबी निभा सकती है, और आप में भी, ये समस्कार, जीवन परियंत रहना चाहिए, एन्सीसी के बाद भी, अनुशाचन की ये भावना, आपके साथ रहनी चाहिए, इतना ही नहीं, आप अपने आसपास के लोगों को भी, निरंतर इसके लिए प्रेरित करेंगे, तो भारत का समाज, इससे मजबूत होगा, बेश मजबूत होगा, साथियों, दुनिया के सबसे बड़े, यूनिफॉर्म, यूत और नाशन के रूप में, NCC ने अपनी जो चबी बनाई है, वो दीन और दीन और मजबूत होती जा रही है, और जब मैं आपके प्रयास देखता हूँ, तो मुझे बहुत खुशी मिलती है, आप पर भरोसा और मजबूत होता है, शौरिया और सेवाभा भार की परंपरा को जहां बढ़ाया जा रहा है, वहां NCC केड़ेट नजर आता है, जहां सम्मिधान के प्रती लोगों में जागरुकता प्रदा करने का अभियान चल रहा है, वहां भी NCC केड़ेट दिखते हैं, परियावरण को लेकर कुछ अच्छा काम हो रहा है, जल सवरक्षन या स्वच्छता से जुड़ा कोई अभियान हो, तो वहां NCC केड़ेट जरूर नजर आते हैं, संकट के समय में आप सभी जिस अधुत तरीके से, संगठित तरीके से काम करते हैं, उसके उधारं बाकी जग़ा पर बहुत कम देखने को मिलते हैं, बाड़ हो या दूसरी आपदा, बिते वर्ष, NCC के केरिड़ेट ने मुश्किल में फसे देश वाश्यों के राहत और बचाओं में सहायता किया है, कोरोना के इस पूरे कानखन में लाखो लाख केड़ेट्स ने देश भर में जिस प्रकार प्रशासन के साथ मिलकर, समात के साथ मिलकर काम किया है, वो प्रशांसनी है, हमारे समिधान में जिन नागरिक करतवयों की बात कही गई है, जिनकी हमेशे अपेच्छा की गई है, वो निभाना सभी का दाईकव है, हम सभी इसके साक्षी हैं, कि जब सिविल सुसाइटी, स्थानिय नागरिक, अपने करतवयों पर बल देते हैं, तब बड़ी से बड़ी चुनोतियों को भी हल किया जा सकता है, जैसे आप भी भली भाती जानते हैं, कि हमारे देश में एक समय में नक्सलवाद, माववाद, कितनी बड़ी समस्या थी, देश के सैंकड़ों जीले इससे प्रभावित थे, लेकिन स्थानिय नागरिकों का करतवय भाव और हमारे सुरक्षा बलों का स्चावरिय साथ आया, तो नक्सलवाद के कमर तूटनी शुरू हो गई, अब देश के कुछ गिंती के जिलों में, नक्सलवाद सिबट कर रह गया है, अब देश में न सिर्फ नक्सली हिंसा बहुत कम हुई है, लेकिन अनेकों युवाद हिंसा का रास्ता छोड़ कर विकास के कार्यों में जुड़ने लगे हैं, एक नागरी के तौर पर, अपने कर्तव्यों को प्राथ्विक्ता देने का प्रभाव, हमने इस कॉरोना काल में भी देखा है, जब देश के लोग एक जुड़ हुए, अपना दाईतों निभाया, तो देश कॉरोना का अच्छी तरम मुकाबला भी कर पाया, साथियों, ये कालखन चुनवती पुण तो रहा, पर ये अपने साथ अउसर भी लाया, अउसर चुनवतियों से निपटने का, विज़यी बनने का, अउसर देश के लिए कुछ कर गुजरने का, अउसर देश की च्छमताएं बढाने का, अउसर आत्म निर्भर बनने का, अउसर साधारन से असाधारन, असाधारन से सर्वस्रेश्ट बनने का, इन सब लक्षों की प्राप्ति में, भारत की युवाशक्ति की मुमिका, और युवाशक्ति का योगदान, सबसे महत्वपून है, आप सभी के भीतर भी मैं, एक राष्ट सेवक के साथ ही, एक राष्ट रक्षक भी देखता हूँ। इसलिए सरकार ने विशेश प्रयास किया है, कि एन सी सी की भुमिका, उसका और विस्तार किये जाए। देश की सीमावर्ती और समुद्री किनारों की रक्षा, और सुरक्षा से जुड़े नेटवर्क को ससक्त करने के लिए, एन सी सी की भागीदारी को बढ़ाया जा रहा है। पिछले वर्ष, 15 अगस्त को ये एलान किया गया था, कि कोस्टल और बॉर्डर एरिया के करीब, पौने दो सो जिलों में, एन सी सी को नया दाइत्व दिया जाएगा। इसके लिए लगबग एक लाख एन सी सी कैड़ेट्स को आर्मी, नेवी और एर फोर्स ट्रेन कर रही हैं। इसमें भी एक तिहाई बन थर्ड हमारी गल्स करे रहे हैं। गल्स कैड़ेट्स को ट्रेनिंग दी जा रही हैं। इन कैड़ेट्स का सेलेक्शन सभी स्कूलों और कॉलेजों चाहे वो सरकारी हो, प्राइवेट हो, केंदर के हो या राज सरकार के हो, सभी को इसमें सामिल किया जा रहा है। एन सी सी की ट्रेनिंग उसकी शमताओं को भी सरकार तेजी से बढ़ा रही है। अब तक आपके पास सिर्फ एक फाइरिंग सिमिलेटर होता था। इसे अब बढ़ा कर 98 किया जा रहा है, करीब करीब 100, कहां एक और कहां 100। माइक्रो लाइट फ्लाइट सिमिलेटर उसको भी 5 से बढ़ा कर 44, 44 और रोविंग सिमिलेटर को 11 से बढ़ा कर 60 किया जा रहा है। ये आदूनिक सिमिलेटर एन सी सी ट्रेनिंग की क्वालिटी को और सुधारने में मदद करेंगे। साथ क्यों, ये आयोजन अभी जीज ग्राउन पर हो रहा है, उसका नाम फिल मार्सल के एम करियपाजी के नाम पर है। वो भी आपके लिए बड़ी प्रिर्णा है। करियपाजी का जीवन शावर्य की अनेक गाथाओं से बढ़ा हुआ है। 1947 में उनके राणनितिक कौशल की वज़ा से भारत को युद्ध में निरना एक बढ़त मिली थी। आज फिल मार्शल के एम करियपाजी की जन्म जैनती है। मैं सभी देशवास्यों की तरफ से आप NCC के केड़ेट्स की तरफ से उन्हें आदर पुरवक सद्धांजली अर्पित करता ह। आप मैं से भी अनेक साथियों की ये प्रबल इच्छा होगी कि आप भारत की डिफेंस फोर्सिस का हिस्सा बनें। आप सभी में वो सामर्त भी है और सरकार आपके लिए अउसर भी बढ़ा रही है। विशेश रुप से गल्स केड़ेट्स को मैं आगरे से कहूंगा कि आपके लिए अब ये अउसर अनेक अउसर आपका इंतजार कर रहे हैं। मैं आपने सामने भी देख पा रहा हूँ और आखड़े भी बताते हैं कि बीते वर्षों में एंसीसी में गल्स कड़ेट्स में करीब करीब 35% 35% की बढ़ोतरी हुई हैं। अब हमारी फोर्सिस के हर फ्रेंड को आपके लिए खोला जा रहा है। भारत की भीर बेटियां हर मोर्चे पर शत्रू से लोहा लेने के लिए आज भी मोर्चे पर डटी हुई है। आपके शावरिय की देश को जुर्रत है और नई बुलंदी आपका इंतजार कर रही है। और मैं आपको और आप में भविश्य की अफिसर्स भविश्य के अफिसर्स भी देख रहा हूँ। मुझे आध है मैं जब कुछ दो ढ़ाई मेहने पहले दिवाली पर जेसल मैर की लौंगे वाला पोस्ट पर गया था। तो कई यंग अफिसर्से मेरी मुलाकात हुई थी। देश की रक्षा के लिए उनका जजबा, उनका होसला, उनके चहरे पर दिखर ही अदम में इचा सकती। मैं कभी भूल नहीं सकता। चात्यों लौंगे वाला पोस्ट का भी अपना एक गवरो मही द्यास है। सन 71 के यूद्ध में लौंगे वाला में हमारे वीजवीर जाबाजों ने मिरना एक विजय प्राप्त की थी। तब पाकिस्तान से युद्ध के दोरान पूरब और पस्चिम के हजारों किलोमेटर लंबे बॉर्डर पर भारत की फोज ने अपने प्राक्रम से दुश्मन को धूल चटा दी थी। उस युद्ध में पाकिस्तान के हजारों सैनिकों ने भारत के जाबाजों के सामने सरंडर कर दिया था। चांस वर्ष हो रहे हैं। भारत के हम लोग 1971 की जंग में देश को जिताने वाले भारत के बीर बेटे बेटियों के साथ उनके सारिय आज पुरा देश उन्हें सेल्यूट करता है। इस युद्ध में देश के लिए जो सहीद हुए है। आज मैं उन्हें अपनी सद्धान लिए अर्पित करता ह। साथियों आप सभी जब दिल्ली आए हैं तो नेशनल वार मेमोरियल जाना बहुत स्वाभावी है। राष्ट रक्षा के लिए जीवन अपित करने वालों को सम्मान देना हम सभी का दाईत्व है। बलकि इस गणतंत्र दीवस को तो हमारा जो गैलेंट्री एवर्ट पॉर्टल है www.galantryavert.govgov.in उसको भी नए रंग रूप में रिलाउंच किया गया है। इसमें परम वीर और महवीर चक्र जैसे सम्मान पाने वाले हमारे वीर सैनिकों के जीवन से जुड़ी जानकारिया तो है। आप इस पॉर्टल पर जाकर इनकी विरता को नमन कर सकते हैं। और मेरा NCC के वरतमान और पुर्व सभी कर्डेट से आग रहा हैं। कि आपको इस पॉर्टल पर जाना चाहिए, जुड़ना चाहिए और लगातार उसके साथ एंगेज रहना चाहिए। साथियों, मुझे ये भी बताया गया है, कि जो NCC Digital Platform बनाया गया है, उसमें अभी तक 20,000 से जादा केड़ेट जुड़ चुके हैं। इन केड़ेट ने अपने अनुभव, अपने आइडियाज शेर करना शुरू भी कर दिया है। मुझे विश्वात हैं, कि आप सभी इसी प्रेटफरम का जादा से जादा उप्योग करेंगे। साथियों, राष्ट भक्ति और राष्ट सेवा के जिन मुल्यों को लेकर आप चले हैं, उनके लिए ये साल बहुत महत्वप्रून है। इस वर्ष भारत अपनी आज़ादी के 75 वर्ष में प्रवेश करने वाला है। ये वर्ष नेताजी सुभात अंद्र बोश की 125 वी जन्म जन्ती का भी है। जीमन में प्रेणा के इतने बड़े अवसर एक साथ आएं, ऐसा कम ही होता है। नेताजी सुभात जिनोंने अपने पराकरम से दुनिया की सबसे मजबुत सत्ता को हिला कर रख दिया था। आप नेताजी के बारे में जितना पड़ेंगे उतना ही आपको लगेगा कि कोई भी चुनावती इतनी बड़ी नहीं होती कि आपके होसले को डिगा सके। देश की आजाजी के लिए अपना सब कुछ नियुचावर कर देने वाले ऐसे अनेक भीर आपको अपने सपनों का भारत बनाते हुए देखना चाहते हैं। और आपके जीवन के अगले 25-26 साल बहुत महत्वपून है। ये 25-26 साल भारत के लिए भी उतने ही एहम है। वर्थ 2047 में 2047 में जब देश अपनी स्वतंत्रता के सौवर्थ पूरे करेगा तब आपके आज के प्रयास भारत की इस आत्रा को मजबूती देंगे। यानि ये वर्ष एक कडेट के रुप में है और नागरी के रुप में मिली है। नए संकल्प लेने का वर्ष है। बेश के लिए संकल्प लेने का वर्ष है। देश के लिए नए सपने लेकर के चल पढ़ने का वर्ष है। बीते साल बड़े बड़े संकटों का जी सामुहिक सक्ती से एक राश्ट एक मन से हमने सामना किया उसी भावना को हमें और ससक्त करना है हमें देश की अवर्थ ववस्ता पर इस महामारी के जो दुस्प्रभाव पड़े हैं उसको भी पूरी तरह नेश्ट नाबूत कर रहा है और आत्मंदिर भर भारत के संकल्प कर भी हमें पूरा करके दिखाना है ताप क्यों? बीते साल भारत में दिखाया है कि वायरस हो या बॉर्डर की चुनवती भारत अपनी रक्षा के लिए पूरी मजबूती से हर कदम उठाने में सक्षम है वैक्सिन का सुरक्षा कबच हो या फिर भारत को चुनवती देने वालों के इरादों को आधुनिक मिसाइल से द्वस्त करना भारत हर मोर्चे पर समरता है आज हम वैक्सिन के मामले में भी आत्मनिरवर है और अपनी सेना के आधुनिक करन के लिए उतनी ही तेजी के से प्रयास कर रहे हैं भारत की सभी सेनाएं सर्वस्त हो इसके लिए हर कदम उठाए जा रहे हैं आज भारत के पास दुनिया की बहतरीन वार मशीन्स हैं आपने आज मिडिया में भी देखा होगा कल ही भारत में फ्रांस से तीन और रफाइल फाइटर प्लेन आए हैं भारत के इन फाइटर प्लेन्स ही मिड एर ही रिफ्यूलिंग हुई है और ये रिफ्यूलिंग भारत के मित्र उनाइटेड अरव अमिरात ने की है और इसमें ग्रीस और सौधी अरव ने सयोग किया है ये भारत के खाड़ी देशों के साथ मजबूत होते समंधों की एक तस्वीर भी है साथियों अपनी सेनाओं की जादा तर जरूरतों को भारत में ही पुरा किया जा सके इसके लिए भी सरकार द्वारा बड़े फैसले लिये गए घए सो से ज़ादा सुरक्षा से जुड़े सामानों की विदेशों से खरीद को बंद कर उनको भारत में ही तयार किया जा रहा है अब भारत का अपना तेजर फाइटर हमारा तेजस फाइटर प्लेन समंदर से लेकर आस्पान तक अपना तेज ठाला रहा है हाल में वायू से ना के लिए 80 से ज़्यादा तेजस का ओरर भी दिया गया है इतना ही नहीं आर्टिफिशल इंट्रिजन्स आधारित वार्फेर में भी भारत किसे से पीछे ना रहे इसके लिए हर जरूरी आर एंडी पर फोकस किया जा रहा है वो दिन दूर नहीं जब भारत डिफेंस इक्विप्मेंट के बड़े मार्केट के बजाए एक बड़े प्रोडूशर के रूप में जाना जाएगा साथियों आत्म निर्वर्ता के अनेक लक्षों को आज आप साकार होते हुए देख रहे हैं तो आपके भीतर गर्व का एसास होना बहुत स्वाभाविक है आप भी जब अपने में अपने दोस्तों के बीच में लोकल के प्रती उत्सा अनुभव कर रहे हैं मैं देख रहा हूँ कि ब्रांच को लेकर भारत के युवाओं की प्रेफरेंस में भी एक बड़ा बड़लाव आया है अब आप खादी को हिलीजिये खादी को किसी जमाने में नेताओं के लिवास के रूप में ही अपने हाल पर छोड़ दिया गया था आज वही खादी युवाओं की पसंदिदा ब्रांड बन चुका है खादी के कुर्ते हो खादी का जकेट हो खादी का दूसरा सामान हो वह आज युवाओं के लिए फैशन का सिम्बल बन चुका है इसी तरह आज टेक्टाइल हो या इलेक्ट्रोनिक्स फैशन हो या पैशन तो हार हो या शादी लोकल के लिए हर भारतिया वोकल बनता जा रहा है करोना के मुश्किल समय में भी भारत में रिकॉर्ड संग्याम है स्टार्ट अप्स बने हैं और रिकॉर्ड युनिकॉर्ण देश के युवाओं ने तयार किया है साथियों 21 वी सदी में आत्म निर्वर भारत के लिए आत्म विस्वासी युवा ये इसकी पहली शर्थ है बहुत जरूरी है ये आत्म विस्वास फिटनेस से बढ़ता है एजुकेशन से बढ़ता है स्कील और उचीत अवसरों से आता है आज सरकार देश के युवाओं के लिए जरूरी इनी पहलूँओं पर काम कर रही है और इसके लिए सिस्टम में हमें हर जरूरी रिफॉंस भी किये जा रहे है हजारों अटल टिंकरिंग लैब से लेकर के बड़े आधुनिक शिक्षा समस्तान तक स्कील इनिया मिसन से लेकर मुद्रा जैसी योजनाओं तक सरकार हर दिशा में प्रयास कर रही है आज फिटनेस और स्पोर्ट को भारत में अबुत्पुर्व प्रात्विक्ता दी जा रही है फिट इनिया अभियान और खेलो इनिया अभियान देश के गाउं गाउं में बहतर फिटनेस और बहतर टैलेंड को प्रोचाइट कर रहा है फिट इन्डिया भ्यान और योग को प्रोचान देने के लिए तो NCC में भी विशेश कारकम चलते हैं नई नेशनल एजुकेशन पॉलिशे के माध्यम से भारत के एजुकेशन सिस्ट्रिक को भी प्री नर्सरी से लेकर प्री तक स्टूडेंट सेंट्रिक बनाया जा रहा है अपने बच्चों को युवा सांत्यों को अनावश्यक दबाव से मुक्त करके उसकी अपनी इच्छा अपनी रूची के हिसाब से आगे बढ़ने के लिए माहोल बनाया जा रहा है खेती से लेकर स्पेस सेक्टर तक हर स्टर पर युवा टैलेंट के लिए युवा उद्दिम्यों के लिए अवसर दिये जा रहे है आप इन अवसरों का जितना लाब उठाएंगे उतना ही देश आगे बढ़ेगा हमें वयम राष्ट जागरयाम इस वैदिक आहमान को 21 सदी की युवा उर्जा का उद्दोष बढ़ाना है हमें इदम राष्ट आए इदम नममा यानि ये जीमन राष्ट को समर्पित है इस भावना को आत्मसात कर रहा है हमें राष्ट हिताय राष्ट सुखायच का संकल्प लेकर प्रतेग देशवाजी के लिए काम करना है आत्म बच्षर्वभूतेशू और सर्वभूत हितेरता यानि सबका साथ सबका विकाद सबका विश्वाद के मंत्र के साथ हमें आगे बढ़ना है अगर हम इन मंत्रों को अपने जीवन में उतारेंगे तो आत्म निर्भर भारत के संकल्प के सिद्धी में बहुत ज्यादा समय नहीं लगेगा एक बार फिर आप सभी को गनतंत्र दिवेश परेड का हिस्सा बनने के लिए बहुत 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 आपके बहुमुल इस शब्दों के लिए हम बहुत आभारी हैं हम विश्वास दिलाते हैं